फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आज परशुराम जयंती का हार्दिक शुभकामनाएँ। और आज अक्षय तृतीया है तो अक्षय तृतीया का भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज के दिन का मान्यता है कि अगर आपके पास पैसा उतना है तो सोना चांदी खरीदना चाहिए या कोई भी अच्छा काम करने से अक्षय तृतीया के दिन बहुत ही अच्छा होता है। और अगर कोई नहीं खरीद सकता है तो उस दिन ग्यारह कौड़ी खरीद के लाइए बाज़ार से और लाल कपड़े में, मलमल के लाल कपड़े में बाँध करके अपने तिजोरी में रखिए माँ लक्ष्मी जी को चढ़ा करके तो भी बहुत ही अच्छा होता है। तो हम तो कुछ नहीं खरीद पाएँगे अभी फ़िलहाल। और तो ग्यारह कौड़ी ज़रूर खरीदेंगे और रखते हैं, लगभग हर साल रखते हैं तो इस साल भी ले आएँगे, रखेंगे ही ग्यारह कौड़ी। और कभी कभी तो कुछ खरीद भी लेते हैं अक्षय तृतीया के दिन। परशुराम जयंती है तो बहुत लोग ये परशुराम जयंती भी बहुत धूमधाम से मनाते हैं। और इनका मान्यता है कि ये ब्राह्मण परिवार में जन्म लिए थे, लेकिन इनका ना जो नेचर था वो पूरा क्षत्रियों की तरह था। इसलिए वो बहुत शंकर भगवान जी के बहुत भक्त थे तो बहुत शंकर भगवान जी का पूजा पाठ करते थे, तप करते थे। और ये भी मान्यता है, हमें उतना तो जानकारी नहीं है, लेकिन जो थोड़ा बहुत जानकारी है उसी में से हम आप तक शेयर कर रहे हैं कि परशुराम जी के पिता जो थे वो बहुत ही, वो भी शक्तिशाली थे। तो उनके पिताजी गुस्सा होकर के अपने सभी भाई, अपनी पत्नी से सभी बेटों को बोलते थे कि अपनी माँ का वध करो। तो कोई बेटा उनका अपनी माँ का वध नहीं किया, लेकिन परशुराम जी को जब बोला गया कि तुम माँ का वध करो तो अपने माँ का वध कर चुके परशुराम जी किए। तो फिर भगवान उनके पिताजी खुश होकर के बोले कि तुम हमसे कोई तीन वरदान मांगो। तो उसी में से एक वरदान मांगे थे कि हमको ये वरदान दीजिए कि मेरी माँ जीवित हो जाए। तो उनकी माँ को फिर उनके पिताजी खुश होकर के उनकी माँ को जीवित कर दिए थे। और दूसरा मांगे थे कि हम मेरे भाई लोग भी सब ठीक हो जाए, अच्छे हो गए, जो श्राप दिए थे उनके पिता वो सब ठीक हो जाए, तो सब ठीक हो गए। और तीसरा है कि हम कभी पराजय नहीं होंगे, तो उनके पिताजी ये भी वरदान उनके अपना पुत्र का पूरा किए। इसलिए बहुत ऐसा छोटा बहुत बड़ा है ये कहानी, बहुत तरह का आदमी बोलता है, लेकिन जो हमें दो चार मालूम है वो कहानी आप तक हम शेयर किए हैं। इसमें से हो सकता है कि कुछ बोलने में भी गलत हुआ होगा तो उसके लिए सॉरी।